दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नए comparison वीडियो में और इस वीडियो में compare करने वाला हूँ IQNU 9 Pro versus OnePlus 12R इन दोनों फोन को में compare करने वाला हूँ और ये दोनों फोन एक ही price range में है 20 second fab को ये phone जो है IQNU 9 Pro launch हो जाएगा तो आपको इन दोनों में से कौन सा phone buy करना चाहिए कौन सा phone value for money हो सकता है ये इस वीडियो class तक आपको बता चलेगा तो मैं हूँ वसीम और आप देख रहे हैं influencer वसीम YouTube चैनल बात करेंगे सब से पहले इन दोनों के डिस्पले से तो देखिए IQNU 9 Pro में जो मिलता है AMOLED डिस्पले ही 6.78 इंचे में है 453 PPI पर वेज़ड है 144 Hz का refresh rate मिलता है HDR10 Plus का support है और 3000 nits peak brightness मिल जाती है OnePlus 12R की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको 3D कर AMOLED डिस्पले मिलता है size 6.78 इंचे है 450 PPI पर वेज़ड है 120 Hz का इसमें refresh rate मिलता है और HDR10 Plus का भी support है और 4500 nits peak brightness मिल जाती है इसमें आपको तो इस तरह से ही हो जाते हैं दोनों के display अब देखिए अगर मैं बात करूँ एक ही बार में कि winner कौन सा phone है तो वो तो OnePlus 12R है ही लेकिन अगर आप IQ 9 Pro अगर आप buy कर लोगे मतलब content watching के लिए तो इसमें जो display यह भी काफी अच्छा है बस थोड़ा सा peak brightness का फर्क है उसमें 4500 और 3000 तो आप जो इतना जादा फर्क नहीं रहेगा तो इसलिए जो IQ 9 Pro है ना वो भी अच्छा है और OnePlus 12R जो है वो तो winner है ही बात करूंगर मैं यहाँ पर camera की तो camera जो हो 50MP में आपको मिलता है IQ 9 Pro में 8MP में ultra wide camera मिल जाता है इसमें और इसमें Sony IMX 920 के साथ है यह और इसमें OIS भी मिलता है आपको 8K video recording with 30fps आप यहाँ से कर सकते हो फ्रेंट camera की बात करें तो वो 16MP में है और Full HD video record आप यहाँ से कर सकते हो OnePlus 12R की अगर में बात करूं तो देखिए इसमें 50MP में main camera मिलता है और इसमें Sony IMX 890 sensor मिलता है और 8MP में ultra wide camera मिल जाता है इस तरह से यह हो जाते हैं और इसमें एक और camera जो की 2MP में है वो है macro तो इस तरह से triple rare setup OnePlus 12R में मिलते हैं EIS plus OIS का support भी है 4K video recording भी 30fps आप यहां से कर सकते हो 30-60fps OnePlus 12R में कर सकते हो front camera 16MP में है Full HD video record कर सकते हो आप यहां से इसमें EIS का support भी है front camera में तो काफी अच्छी smoothness रहने वाली है तो बात यह है कि यह सबसे अच्छा camera मतलब हमें कौन सा phone में मिल सकता है camera के लिए कौन सा phone buy करना चाहिए तो थी Icune U9 Pro जो है वो अच्छा phone है और इसमें जो lens use किया गया है na rear camera में वो काफी अच्छा है और इससे मतलब picture quality भी मतलब काफी ज़यदा improved है इस phone की तो Icune U9 Pro जो है वो भी काफी अच्छा phone है लेकिन इसमें जो front camera है वो मुझे अच्छा नहीं लगा है तो OnePlus 12R जो है उसमें rear camera भी ठीक है और जो front camera है वो भी अच्छा है और यहां से आपको EIS का support मिलता है तो vlogging वगर अगर आप करते हो तो काफी ज़यदा अच्छा experience आपका रहने वाला है otherwise जो camera है वैसे मैं कह सकता हूँ कि दोनों ही ठीक है लेकिन जो front camera की बात आ जाती है तो OnePlus 12R विनर हो जाता है बात करूंगर मैं यहाँ पर chipset की तो chipset जो है वो Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 मिलता है IQ9 Pro में और 4NM पर बेज़ड है यह OctaCore CPU के साथ है Android 14 इसमें आपको मिलेगा OnePlus 12R की बात करें तो Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 मतलब similar chipset मिलता है 4NM पर बेज़ड है Android 14 इसमें भी आपको मिलेगा तो gaming जो है और दोनों इफोन में तगड़ी लेवल की होने वाली यह flagship chipset दोनों में आपको मिल रहा है तो gaming के लिए दोनों इफोन है दोनों में से अगर आपको इफोन बाई कर लेते हो gaming में तो काफी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है लेकिन मैं recommend करूँगा कि आप आप आईक्यू नाइन प्रो वाई करें क्योंकि इसमें 144 हर्ट का refresh rate है तो यह काफी ज़्यादा अच्छी smooth experience आपको मिलेगा gaming में बात करते हैं बैटरी की तो बैटरी जो है वो आईक्यू नाइन प्रो में 1160 mAh का मिल जाए 120 watt की fast charging मिल जाती है अभी जो 120 watt की fast charging है यह काफी ज़्यादा fast है लगभग 20 minute almost लगते है चार्ज होने में तो वो जो है आईक्यू नाइन प्रो आपको काफी एच्छे से कर देगा OnePlus 12R की बात करूँ तो इसमें 5500 mAh का बैटरी मिलता है 100 watt की charging मिल जाती है तो इससे थोड़ा सा ज्यादा टाइम ही लगेगा चार्ज होने में वैसे OnePlus 12R भी ठीक है बैटरी में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो इस तरह से आप बाई कर सकते हो I hope आपको सब कुछ के लिए हुआ होगा और आपका कोई भी question कर रही है तो आप comments में पूछ सकते हो जोई phone आपको इन दोने में से बाई करना है comments में जुरूर बताना मैं मिलूंगा आपसे next video में thanks for watching this video